नमस्कार दोस्तों, मैं जगतार सिंह Namdhari Infotech चैनल से आपका दोस्त। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे फेस डिटेक्शन का फंक्शन कैसे यूज़ करते हैं। CP Plus के DVRs में भी ये इनेबल हो जाता है। कोई भी कैमरा किसी भी टेक्नोलॉजी का, यानी कि कोई भी, यानी कि two mega pixel, one mega pixel, even किसी और कंपनी का कैमरा चाहे आप लगाएं DVR में, वो सब में जो है इनेबल रहता है, सिर्फ एनालॉग कैमरे के लिए, एनालॉग DVR में। फिलहाल जो हमारे पास एक zero four zero one L one four K H D V R है जिसमें face recognition ऑन है। हमारे को कंपनी की तरफ से सभी DVR में जो है अब ये इनेबल रहता है। चैनल वन में इनेबल्ड है ये ऑप्शन। और आइए दोस्तों देखते हैं किस तरह से इसे इनेबल करेंगे और हम चेक करेंगे कैमरे में हमारी फ़ोटोज़ कैसे खींची जाती है और उस फोटो को खींच के जो है किस तरह से जो है उस पर रिकॉर्डिंग भी देखी जा सकती है। तो ये सारे फंक्शन आइए देखते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारे पास यहाँ पे पूरा सेटअप तैयार है। तो मैं आपको बताता हूँ किस तरह से फेस की ऑप्शन इनेबल करेंगे। मेन मेनू में जाएंगे, यहाँ पे इंटेलिजेंट लिखा होता है और यहाँ पे लिखा हुआ है फेस डिटेक्ट। इसमें क्या करेंगे, हमारा जो चैनल है वो पहले नंबर पे हमारे को बाय डिफ़ॉल्ट जो है DVR में इनेबल, मतलब जो है हमारे को कंपनी वालों ने दे के रखा है। यहाँ से हम इनेबल करेंगे। रूल में जो है हम लगभग पिक्चर हो सकता है आपकी छोटी बन रही हो, फेस जो है लगभग जितना साइज़ आपका फेस का बन रहा है किसी को खड़ा खड़ा करके वहाँ पे आप एग्जांपल देख लीजिएगा, कहीं पे भी इसको रख सकते हैं। इसको बड़ा छोटा हम यहाँ से इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है जी। मिनिमम साइज़ जो है इतना होना चाहिए, ठीक है जी। उसके बाद जो है हम बैक करेंगे राइट क्लिक करके और पीरियड जो है हमारा सारा सेम है और हम क्या करेंगे, शो मैसेज कर देंगे और बज़र कर देंगे भाई जैसे फेस सर्च होता है तो बज़र हो जाए। ये फ़िलहाल हम चेक करने के लिए। वैसे तो है शो मैसेज कर रहे हैं या फिर स्नैपशॉट, स्नैपशॉट खींच ले यानी कि फ़ोटोज़ खींच ले और हमारे को दिखा दे। तो इस तरह से स्नैपशॉट बहुत ज़रूरी है। बज़र चाहे बेशक आप ना कीजिएगा। उसके अलावा और भी कई फंक्शन है, सेंड ईमेल यानी कि अगर आपको ये फ़ोटोज़ जो है मेल हो जाएंगी, टूर चल पड़े यानी कि वो कैमरा बड़ा हो जाए, इस तरह से कोई भी चीज़ आप कर सकते हैं। ये सारी सेटिंग्स हैं इसमें, जैसे रिकॉर्ड चैनल है उस कैमरे की रिकॉर्डिंग शुरू हो जाए, शो मैसेज हो जाए, अभी मैसेज प्रॉम्प्ट हो जाए, अभी कौन से कैमरे में जो है फेस आया है सर्च, अलार्म अपलोड जो है, एक अलार्म अगर इसमें सायरन वगैरह लगा के रखा है तो वो अपलोड हो जाए। और अगर मेल सेंड करनी है तो मेल भी सेंड कर सकते हैं। लैच कितने टाइम बाद बार बार करता रहे, लॉग सेव कर ले, वॉइस प्रॉम्प्ट में अगर पेन ड्राइव लगा के रखी है तो कोई इसमें साउंड भी बच सकता है, ठीक है जी। एल सी डी वगैरह पे या स्पीकर लगा के रखे हो वीडियो मतलब ऑडियो आउट पे। उसके अलावा टूर पे भी है, टूर भी कैमरा अपने आप बड़ा हो जाएगा, इस तरह से इनेबल कर देते हैं। और ये सारी सेटिंग देखिए आपकी इनेबल है। और उसके बाद पी टी जेड कंट्रोल भी, कोई कैमरा जो है पी टी जेड कंट्रोल करके इस पोजीशन पे आ जाए, इस तरह से इनेबल करके जो है हम इसका प्रीसेट नंबर जो है आप डाल सकते हैं और कैमरा जो है प्रीसेट को अपने को अपने को सिलेक्ट करके उस पोजीशन पे आ जाएगा। इस तरह से जो है अप्लाई करेंगे। तो दोस्तों अब देखिए आपके सामने जो अभी यहाँ पे कोई नहीं है और मैं अब इसमें जाता हूँ, एग्जाम्पल आपको दिखाता हूँ। तो इसमें देखिए मैं अब जा रहा हूँ, तो आप देख रहे हैं इसमें जो है एक अलार्म जो है शो पॉपअप विंडो ओपन हो चुकी है। इसमें एक तरह से मोशन डिटेक्ट आ चुका है और फेस डिटेक्ट ऑप्शन भी आ चुकी है, देखिए ये। और हम देख लेते हैं फेस कौन सा सर्च हुआ है, तो यहाँ पे राइट क्लिक करके प्रीव्यू मोड में शो फेस लिस्ट में जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है पूरा जो पिक्चर है इसने कैप्चर कर ली है और अभी हमने हार्ड डिस्क भी नहीं लगा के रखी है और फिर भी जो है पिक्चर कैप्चर कर ली है। तो इस तरह से फेस डिटेक्शन जो है फंक्शन हमारे DVR में कंपनी वालों ने दिया है। और जैसे जो है कैमरे के पास, जैसे मैं अगर मान लो तिरछा खड़ा हूँ फिर नहीं ये ले रहा है, तो अगर मान लो मैं यहाँ पे बिल्कुल ऐसे ऐसे सीधा करूँगा, अब दस सेकंड बाद लेता है ना, तो इस तरह से देखो face recognition जैसे आता है, जैसे हमारे उसमें भी आता है, जैसे हमारे कोई कैमरा होते हैं जो हम face recognition करते हैं, तो इस तरह से देखो कैप्चर कर रहा है। तो इस तरह से फेस सर्च जो है अब हमारे सी प्लस के DVR में आ चुका है और कोई भी कैमरा हम लगाएं उसके साथ जो है ये इनेबल्ड है, चाहे टू एम पी हो, चाहे थ्री एम पी हो, चाहे four M P five M P हो। यानी कि एनालॉग DVR में भी देखो फेस डिटेक्शन किस तरह से आ चुका है। और इस तरह से जिस पर्सन की हमने रिकॉर्डिंग देखनी है उस पर क्लिक करके फिर जो है यहाँ पे प्ले करेंगे तो रिकॉर्डिंग हमारे को दिख जाएगी। तो इस तरह से जो है अलग अलग टाइप से जो है रिकॉर्डिंग सेव कर लेगा, उस टाइम को ये मार्क कर लेगा, फिर उस टाइम पे हमारे को लेके भी चला जाएगा। यहाँ से जो है देखो जो है रेगुलर और प्रीव्यू मोड जो है यहाँ से इनेबल करते हैं। यहाँ पे देखो फेस सर्च करेंगे, यहाँ पे अपनी डेट डालेंगे और डेट डालने के बाद जो है यहाँ पे सर्च कर देंगे तो रिकॉर्ड जो है मैच कर लेगा। अगर आप
तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, लाइक शेयर और कमेंट करके ज़रूर हमें बताइएगा और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आपको इस तरह की नई से नई वीडियो की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। हम दोस्तों नई नई वीडियो इस तरह से बनाते रहते हैं अपने चैनल पे और मैंने एक दूसरा चैनल भी बनाया जिसमें प्योरली जो है यूट्यूब और टेक्निकल मोबाइल से रिलेटेड वीडियोस बनाई जाती हैं। वो भी आपको जो है हमारी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से वो उसका लिंक भी जो है डिस्क्रिप्शन में आप उसे जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वहाँ पे भी कुछ अच्छी अच्छी वीडियोस मैं डाल रहा हूँ। तो दोस्तों इतना ही बताते हैं, मैं शुक्रिया करना चाहूँगा, धन्यवाद।